एक रूम है और एक किचन है, तो उसमें परेशानी बहुत होती थी, लेकिन मैं छत पर सुबह में चला जाता था और धूप जब तक नहीं हो पाता तब तक छत पे पढ़ता था, फिर बरामदा में आ जाता था, फिर वहाँ पे पढ़ता था और शाम के टाइम पे लैंप ले करके और फिर तब छत पे जा कर के बैठ कर के पढ़ाई करता था। तो इन सब ऐसे पढ़ाई करके, और ऐसा नहीं है जब आप संघर्ष करते हैं तो वो संघर्ष करने की प्रेरणा ही भगवान से आपको मिलती है। और
विषम परिस्थितियों में रहकर कैसे सफल होते हैं, ये हमें इस लड़के से सीखने की ज़रूरत है। ये हैं दूधनाथ तिवारी, जिन्होंने JEE Mains में पाँच सौ अड़तालीसवां रैंक लाकर अपने माता पिता का सीना गर्व से ऊंचा कर दिया है। मुजफ्फरपुर के जे पी कॉलोनी चंदवारा के दूधनाथ तिवारी के पिता अशोक तिवारी पेशे से पुजारी हैं। वो घर घर जाकर पूजा पाठ कराते हैं। पूजा पाठ कराने से जो आमदनी होती है उसी से परिवार का भरण पोषण होता है। घर में रहने के लिए एक ही कमरा है, लेकिन इन सभी चीज़ों को दूधनाथ तिवारी ने अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए बाधा नहीं बनने दिया।
मेरा नाम दूधनाथ तिवारी है। JEE Mains दो हज़ार इक्कीस में मेरा E W S rank five forty eight रहा और जनरल रैंक five four nine six eight. इस इस रैंक से मैं वाकई में बहुत खुश हूँ और इसके लिए मैं अपने माता पिता और भगवान का शुक्रगुजार शुक्रगुजार हूँ। और आ, मैंने अपने पढ़ाई के लिए सेल्फ स्टडी का सहारा लिया, अपने टीचर से मदद ली, अच्छे बुक्स को रेफ़र किया और आ, उन्हीं सब के मदद से आज मैं इतने अच्छे नंबर को ले आया।
हमारे संवाददाता मणिभूषण शर्मा ने जब दूधनाथ तिवारी के पिता से बात की तो उनकी आंखों में खुशी के आंसू दिखे। उन्होंने बताया कि कैसे गरीबी में भी उनके बेटे में पढ़ने की ललक कभी कम नहीं हुई और आज वो कितना गर्व महसूस कर रहे हैं।
मुजफ्फरपुर के अशोक तिवारी जो घर घर पूजा करा करके अपना जीविकोपार्जन कराते हैं और बच्चे को पढ़ाने के लिए किराए के मकान में रहते हैं। आज उनका बेटा आई I T पास हुआ है और इनके परिश्रम का सफलता मिली है, सपना पूरा हुआ है। कैसे पांडे जी रहते थे और कैसे करते थे?
वहाँ किराए के मकान में तो एक रूम है, छोटा सा रहना में कंजक्शन तो बहुत होता है, लेकिन सब समय को पार करके उसको बर्दाश्त करके परिस्थिति अनुसार चल करके हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं।
क्या करते हैं आप?
हम तो खेती करते हैं और कुछ पूजा पाठ का काम करके अपना जीविकोपार्जन करते हैं।
कोरोना के समय सुनते हैं काफ़ी परेशानी हुई। क्या
जी, परेशान परेशानी तो हुई, फिर कुछ खेत से सहारा मिला, कुछ भाई से सहारा लिए, जो यहाँ पर बड़े अमीर लोग हैं उनसे कुछ उधार पैसा लेकर के अपना काम चला लिए।
कितने रूम के लिए हुए किराए में?
किराए पे एक रूम लिए हुए हैं, हाँ, उसी में रहते हैं।
उसी में जो है।
हमारा परिवार भी बहुत छोटा है, वाइफ हस्बैंड हम हैं और एक बच्चा है हमारे पास।
एक रूम के मकान में किराया दे करके रहते थे और बच्चे को पढ़ाई का महत्व दिए। आज बेटा ने सपना पूरा किया है। आप बताइए दूधनाथ जी, आपका तो रिजल्ट निकल चुका है, कैसे तैयारी करते थे, कैसे पढ़ते थे?
जी, मैं डेली लगभग सात से दस घंटा का पढ़ाई करता था। कभी कभार उतना नहीं पढ़ पाता था, लेकिन फिर मैं इस सात से दस घंटे का एवरेज बना करके रखता था और मुझे लगता है कि इसी मेहनत की वजह से मुझे इतना अच्छा रैंक मिला है। और मैं यही कहूँगा कि मेहनत करना कभी आ, बेकार नहीं होता। वो कहावत है ना, प्रोवर्ब है कि labour never goes in vain. So
कैसे पढ़ाई करते थे? एक रूम का मकान था, उसी में पूजा पाठ होना और रहना, काफ़ी समस्या रहा होगा।
जी जी सही बात है। उ, उसी तो मैं सुबह में चल जाता था छत पे और जब तक धूप नहीं उगता था तब तक छत पे ही रह के पढ़ाई करता था। फिर जब धूप आ जाता था तो धूप तो गर्मी के टाइम में बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो पहले बरामदा में आकर के पढ़ता था और फिर शाम में फिर लैंप लेकर के जाता था और तब जा कर के ऊपर छत पे बैठ के पढ़ाई करता था।
धन्यवाद। तो काफ़ी कठिनाइयों से संघर्ष करते हुए आज सफलता की ओर बढ़े हैं दूधनाथ तिवारी। और अपने पिता जो पुजारी हैं, घर घर पूजा करते हैं और आर्थिक समस्याएं रहती हैं, इसके बावजूद भी अपने पिता का सपना भी पूरा हुआ। तो दूधनाथ ने मिसाल कायम कर दिया है परेशानी और समस्याओं का रोना रोने वालों के लिए और सफलता नहीं पाने वालों के लिए कि किसी तरह की कोई समस्या नहीं होती है कि संघर्ष सही में हो तो सफलता निश्चित मिलती है। दूधनाथ के जज्बे को bihar tak भी सलाम करती है। मुजफ्फरपुर से मणिभूषण शर्मा।